हेलो एवरीवन, इस लेक्चर में, इस सेशन में हम पढ़ेंगे दो टॉपिक्स। फर्स्ट टॉपिक होगा आपका रिकॉम्बिनेशन ऑफ वाइट लाइट और दूसरा होगा रेनबो फॉर्मेशन। बच्चों, प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा था वाइट लाइट का डिस्पर्जन या उसकी स्प्लिटिंग, किसमें? सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में। अब एक काम करते हैं, इस स्प्लिटिंग को कर देते हैं उल्टा। उल्टा कर देंगे तो क्या हो जाएगा हमारा ये वाला टॉपिक, यानी कि रिकॉम्बिनेशन ऑफ वाइट लाइट। तो फर्स्ट जो चीज़ हमें पढ़नी है, फर्स्ट टॉपिक जो हमें पढ़ना है इस लेक्चर में, वो क्या होगा? Recombination of white light. दूसरी चीज़, डिस्पर्जन ऑफ वाइट लाइट का एक बहुत ही सुंदर नेचुरल एप्लीकेशन जिसको हम कहते हैं रेनबो। तो हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे रेनबो फॉर्मेशन भी। तो आज के इस लेक्चर का, इस सेशन का मैंने टारगेट कर दिया है सेट। तो जब भाई टारगेट सेट है तो देरी किस बात की, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये हमारा lecture. This is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलने वाले हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन, आज का ये लेक्चर फर्स्ट टॉपिक के साथ, रिकॉम्बिनेशन ऑफ वाइट लाइट के साथ। देखो, प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा था कि किस तरह से एक वाइट लाइट जब एक ग्लास प्रिज्म से पास होती है तो वो अपने सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में स्प्लिट होती है। एक्चुअली वाइट लाइट तो बहुत सारे कलर्स में स्प्लिट होती है, लेकिन हमारी ये जो तो सुंदर आंखें हैं ना, इन ये क्या करती हैं, केवल उन सात रंगों को ही देख पाती हैं, उन सात रंगों के बैंड को ही देख पाती हैं। इसीलिए हम सोचते हैं कि वाइट लाइट सिर्फ जो है सात कलर में स्प्लिट हो रही है, ठीक है, लेकिन वो सिर्फ सात में नहीं, सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में स्प्लिट होती हैं। इतना क्लियर है आप सबको? वो जो सात कलर का जो बैंड होता है, जो ग्रुप होता है, उसे हम क्या कहते हैं? स्पेक्ट्रम कहते हैं। फिर हमारा ये सवाल था, हमारी एक क्वेरी थी कि क्यों हमेशा ये स्पेक्ट्रम एक ही सीक्वेंस में मिलता है, यानी कि विबग्योर में ही मिलता है, कभी जी की जगह ग्रीन की जगह येलो नहीं, ऑरेंज की जगह रेड नहीं, ऐसा क्यों नहीं होता, और आखिर ये डिस्पर्जन क्यों हो रहा है? तो इसका हमने रीज़न फाइंड आउट किया था कि भाई हर एक लाइट की कलर का क्या होता है, उसकी एक अलग वेवलेंथ होती है, अलग वेलोसिटी होती है। सभी कलर की लाइट एयर और वैक्यूम में सेम स्पीड के साथ ट्रेवल करती हैं, लेकिन जैसे वो मीडियम में आती है ना, उनकी वेवलेंथ अलग हो जाती है, उनकी वेलोसिटी अलग हो जाती है। डिफरेंट वेलोसिटी और डिफरेंट वेवलेंथ के कारण क्या होता है, जो ग्लास प्रिज्म है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हर एक लाइट के कलर के लिए क्या हो जाता है, चेंज हो जाएगा। तो ऐसी लाइट जिसकी वेवलेंथ है कम, उसके लिए ग्लास प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो हो जाएगा ज़्यादा, यानी कि ग्लास प्रिज्म उस पर्टिकुलर लाइट को क्या करेगा, ज़्यादा रिफ्रैक्ट करेगा, ज़्यादा बेंडिंग हो जाएगी। इसका मतलब वो जो लाइट का कलर है वो प्रिज्म के नीचे की तरफ आएगा। तो वो जो बेंड है, जो स्पेक्ट्रम का जो सीक्वेंस है, वो क्यों होता है? लाइट कलर्स के डिफरेंट वेवलेंथ और वेलोसिटीज़ के कारण। ठीक है, एक रिलेशन आपको याद रखना है। क्या है वो रिलेशन? कि भाई जो वेवलेंथ है, जो वेवलेंथ है लाइट की, यानी कि आप इसको लैम्डा भी लिख सकते हो, लैम्डा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किस चीज़ के? वेलोसिटी ऑफ लाइट के, और ये वेलोसिटी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके? डेविएशन के। ये रिलेशन हमेशा याद रखना। अब एक सवाल है, क्या ये चीज़ मुझे पहले से पता थी, मैंने डिस्कवर करी थी? ऑब्वियसली not, मैंने भी ये चीज़ अपनी टीचर से ही सीखी होगी। क्या मेरी टीचर ने ये चीज़ डिस्कवर करी थी, वाइट लाइट का डिस्पर्जन? बिल्कुल भी नहीं। एक्चुअली ये जो डिस्पर्जन हो रहा है ना वाइट लाइट का, इसको डिस्कवर करने वाले कौन थे? प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया था, हमारे इसाक न्यूटन। लेकिन क्या है ना, जब भी कोई अच्छी चीज़ करो तो लोग आ ही जाते हैं उस अच्छी चीज़ को रोकने के लिए, अपोज करने के लिए। बड़े अच्छे से न्यूटन जी ने बोला था कि भाई जो हमारी वाइट लाइट है ना वो स्प्लिट हो जाती है सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में, जैसे वो प्रिज्म से बाहर निकलेगी, ग्लास प्रिज्म से। लेकिन लोगों ने बोला कि भाई ऐसा कुछ नहीं है, ये जो लाइट की जो स्प्लिटिंग है ना वो इसलिए नहीं हो रही है क्योंकि वाइट लाइट डिफरेंट कलर्स की बनी हुई है, बल्कि ये स्प्लिटिंग इसलिए हो रही है क्योंकि प्रिज्म के अंदर कोई मैजिक हो रहा है। एक्चुअली वाइट लाइट कैसी है, वो तो सिंगल ही है, जब वो प्रिज्म से निकलती है ना तो प्रिज्म कर देता है कुछ मैजिक, जिसके कारण वाइट लाइट स्प्लिट हो जाती है सेवन कलर्स में, सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में। तो ये तो न्यूटन जी की थ्योरी के बिल्कुल ही अपोजिट हो गया। न्यूटन जी ने तो कहा था कि भाई लाइट बनी होती है डिफरेंट कलर से, तो ऑब्वियस सी बात है जब वो स्प्लिट होगी तो वो डिफरेंट कलर्स में ही तो स्प्लिट होगी ना। लेकिन लोगों ने क्या बोला कि नहीं नहीं, वो तो एक ही कलर से बनी होती है, वो तो प्रिज्म के अंदर कोई जादू है जिसके कारण वो डिफरेंट कलर्स में स्प्लिट हो रही है। अब न्यूटन जी ने बोला ऐसे कैसे, ये तो गलत बात हो गई, पूरी थ्योरी हमारी, पूरा कंसेप्ट ही हमारा गलत कर दिया। तो उनने क्या किया, उनने एक्सपेरिमेंट किया। क्या किया, उनने जो है ना अपने पहले वाले प्रिज्म के सामने एक और प्रिज्म रख दिया, लेकिन अपसाइड डाउन, यानी कि उल्टा प्रिज्म रख दिया। तो लोगों ने बोला कि ये क्या बात हुई, अरे अगर तुमने पहला प्रिज्म ऐसे रखा था तो दूसरे को भी तो इसी तरह से रखना चाहिए ना, अपसाइड डाउन रखने का क्या मतलब है। तो न्यूटन जी ने बोला कि देखो भाई ऐसा है, तुमने जो बोला है हम उसी के अकॉर्डिंग चल रहे हैं। तुमने क्या बोला कि मैजिक कहाँ हो रहा है, प्रिज्म के अंदर हो रहा है, वाइट लाइट तो सिंगल ही लाइट है। तुमने बोला कि प्रिज्म के अंदर मैजिक है जिसके कारण जैसे ही वाइट लाइट उस प्रिज्म के थ्रू जाएगी वो स्प्लिट हो जाएगी किसमें, सेवन कलर्स में।
अब तुम्हारी इस चीज़ को प्रूव करने के लिए हम दूसरा प्रिज्म लेकर के आए हैं। दूसरा प्रिज्म भी अगर तुम्हारे, अगर आप लोग की थ्योरी माने तो क्या होना चाहिए, जब हम दूसरे प्रिज्म को पहले प्रिज्म के सामने रखेंगे तो ये जो सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स जो स्प्लिट हो रहे हैं ना, वो कहाँ जाएंगे, वो जाएंगे दूसरे प्रिज्म के अंदर, एज it is जाएंगे। रेड का रेड, वॉयलेट का वॉयलेट, येलो का येलो, ग्रीन का ग्रीन। और बाहर कैसे निकलेंगे, बाहर भी कुछ इसी तरह से निकलेंगे। क्यों? क्योंकि आप तो ये कह रहे हो ना कि प्रिज्म की प्रॉपर्टी होती है, प्रिज्म की प्रॉपर्टी होती है व्हाइट लाइट को डिफरेंट उसके कॉन्स्टिट्यूएंट, उसके कॉन्स्टिट्यूएंट कलर नहीं, व्हाइट लाइट को स्प्लिट करने की प्रॉपर्टी किसके अंदर होती है, प्रिज्म के अंदर होती है, है ना। लोगों का तो यही कहना था। तो उनने क्या, न्यूटन जी ने क्या बोला कि आप जो कह रहे हैं ना हम उसी के अकॉर्डिंग चल रहे हैं। आपने बोला कि भाई प्रिज्म के अंदर मैजिक है, प्रिज्म में जैसी व्हाइट लाइट आई उसके कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में वो स्प्लिट कर दी प्रिज्म ने। अब हमने दूसरा प्रिज्म रख दिया, तो आपके अकॉर्डिंग जब ये डिफरेंट कलर की लाइट इस दूसरे प्रिज्म के अंदर जाएंगी तो क्या होगा, बाहर कैसे निकलेंगी, बाहर भी हम बोलते हैं कि डिफरेंट कलर्स में निकलेंगी, डिफरेंट कलर्स और स्प्लिटिंग हो जाएगी। पहले तो एक अकेली लाइट की स्प्लिटिंग हो रही थी, अब तो इतने सारे कलर्स अंदर जा रहे हैं तो फर्दर बहुत सारी स्प्लिटिंग होनी चाहिए, ऐसा न्यूटन जी ने उनको बोला है ना। इसलिए हमने प्रिज्म उल्टा करके रखा। अब प्रिज्म उल्टा क्यों करके रखा? जैसे मैं बोल रही हूँ, मैं जो बोल रही हूँ वो आपको सुनाई देगा हर हालत में। अगर मैं ऐसे खड़ी हूँ तो भी देगा, अगर मैं ऐसे पीछे घूम के खड़ी हूँ तो भी आपको सुनाई देगा, अगर मैं अपसाइड डाउन हो गई, इन्वर्टेड हो गई, तो भी जो मैं बोलूँगी आपको सुनाई देगा, देगा कि नहीं देगा? तो न्यूटन जी ने भी यही रीज़न दिया कि हम प्रिज्म को ऐसे रखें या ऐसे रखें या कैसे भी रखें, आपके अकॉर्डिंग तो प्रिज्म से निकलने वाली हर एक लाइट को क्या हो जाना चाहिए, स्प्लिट हो जाना चाहिए डिफरेंट कलर्स में। वाइट लाइट जा रही थी उसको भी जो है ना स्प्लिट कर दिया। अब इतनी सारी लाइट रेज जा रही है सेकेंड प्रिज्म के अंदर, उनको भी क्या कर देना चाहिए, स्प्लिट कर देना चाहिए, है कि नहीं? तो इसलिए हमने उल्टा करके रख दिया प्रिज्म। लेकिन जब ये एक्सपेरिमेंट हुआ सबकी बोलती बंद हो गई। कैसे बोलती बंद हो गई? देखो जरा, एक प्रिज्म से जब वाइट लाइट आ रही थी वो अपने सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में स्प्लिट हो गई, लेकिन जब ये कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स दूसरे प्रिज्म के पास गए जो कि कैसा रखा हुआ था, अपसाइड डाउन उल्टा रखा हुआ था, फिर क्या हुआ, जैसे ये कलर्स अंदर गए बाहर कैसे निकले, बाहर निकले वाइट लाइट के फॉर्म में। यानी कि लोग जो बोल रहे थे ना कि प्रिज्म करता है मैजिक, प्रिज्म वाइट लाइट को स्प्लिट कर देता है, वो होगा यहाँ पे रॉन्ग प्रूफ। उनके अकॉर्डिंग तो दूसरे साइड से दूसरे प्रिज्म से भी डिफरेंट कलर्स की रेज निकलनी थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल वाइट लाइट निकली। तो लोगों की बोलती हो गई बंद कि अरे भैया हमने जो पहले अपोज किया था ना न्यूटन जी की थ्योरी का, वो बिल्कुल गलत था।
न्यूटन जी सही कह रहे थे। यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चों, यहाँ पे लाइट के डिस्पर्जन का उल्टा हो रहा है। उल्टा कैसे हुआ? क्योंकि हमने प्रिज्म को उल्टा रख दिया। न्यूटन जी जो कह रहे थे ना कि हम तो आप ही के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, अपोज करने वालों हम तो आप ही के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, जो जो आप बोलते जा रहे हो ना हम तो वो वो करते जा रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं इसके पीछे न्यूटन जी का अपना दिमाग था, बुद्धि थी कि ए, अच्छा तुमने हमें चैलेंज किया ना, हम बताते हैं। उनकी थ्योरी के according white light different colours की बनी होती है, जब वो प्रिज्म से जाती है तो रिफ्रैक्शन होता है, जिसके कारण डिफरेंट लाइट कलर्स की डिफरेंट वेलोसिटीज और वेवलेंथ के कारण वो अलग-अलग अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में स्प्लिट हो जाती हैं। जब उनके सामने आप एक उल्टा प्रिज्म रख दोगे पहले प्रिज्म के सामने, तो चीज़ें क्या हो जाएंगी, उल्टी ही तो हो जाएंगी ना। उल्टा प्रिज्म रख दिया तो रिफ्रैक्टिंग सरफेस, इस वाले प्रिज्म की जो रिफ्रैक्टिंग सरफेस है वो पहले वाले प्रिज्म के रिफ्रैक्टिंग सरफेस से क्या हो गई, ऑपोजिट हो गई। तो क्या होगा, चीज़ें जो जो अभी प्रोसेस चल रही थी वो भी पलट जाएगी, उलट जाएगी। अभी तक क्या हो रहा था, व्हाइट लाइट स्प्लिट हो रही थी कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में, दूसरा प्रिज्म जैसे ही रखा तो जो डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स है ना वो इकट्ठा हो गए। किस में इकट्ठा हो गए, एक व्हाइट लाइट में इकट्ठा हो गए, और इसको ही हम क्या कहते हैं, recombination of white light. I hope ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि किस तरह से न्यूटन जी ने जो उनको अपोज कर रहे थे कि अरे नहीं तुमको नहीं पता, प्रिज्म के अंदर होता है मैजिक, ऐसा कुछ नहीं कि व्हाइट लाइट डिफरेंट कलर्स की बनी हुई है, ऐसा कुछ नहीं है, प्रिज्म जो है ना हर लाइट को स्प्लिट कर देता है। तो न्यूटन जी ने एक्सपेरिमेंट करके बता दिया कि ज़रा अब बताओ कि अगर तुम्हारे अकॉर्डिंग प्रिज्म के पास ये प्रॉपर्टी थी कि वो जो भी लाइट उसके अंदर आ रही है उसको वो स्प्लिट कर सकता था डिफरेंट कलर्स में, तो जब ये डिफरेंट कलर्स आ रहे हैं दूसरे प्रिज्म में तो इसने क्यों केवल एक ही लाइट में जो है ना एक ही लाइट निकली इस प्रिज्म के बाहर, क्यों और डिफरेंट कलर्स में स्प्लिट नहीं कर दिया सेकेंड प्रिज्म ने? I guess ये आपको समझ में आ गया होगा। बस इतना ही सा था रिकॉम्बिनेशन ऑफ व्हाइट लाइट। क्या बोलते हैं यहाँ पे, Newton showed that the reverse of dispersion of light is also possible. He kept two prisms close to each other, one in erect position and other in an inverted position. The light gets dispersed when passed through the first prism. The second prism receives all the seven colors colored rays from first prism and combines them to the original white light. This observation shows that the sunlight is made up of seven colors. इससे क्या समझ में आया कि भैया जो हमारी सूरज की रोशनी होती है ना वो भी किसकी बनी होती है, सेवन कलर्स की बनी होती है। तो इसी के साथ आज के हमारे लेक्चर का जो आधा पार्ट है, जब हमें रिकॉम्बिनेशन ऑफ वाइट लाइट समझना था, वो हो गया है कंप्लीट। अब हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है rainbow formation. And let me tell you one thing, rainbow formation बड़ा ईजी है, बड़ा कमाल का है, ठीक है। इसको समझने के लिए, रेनबो फॉर्मेशन को समझने के लिए मैं चाहती हूँ यहाँ पे आप समझें पहले एक फिनोमेना जिसे हम कहते हैं टी आई आर। पहले टी आई आर समझ लो तो रेनबो फॉर्मेशन समझना जो है ना बिल्कुल बिल्कुल चुटकी बजाने का काम हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। कैसे टी आई आर क्या होता है? टी आई आर का फुल फॉर्म होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अब आप बोलोगे कि मैम रिफ्लेक्शन पढ़ रहे थे इतनी देर से, ये रिफ्लेक्शन कहाँ से आ गया? तो भाई अगर रेनबो फॉर्मेशन समझना है तो आपको पहले टी आई आर समझना पड़ेगा। क्या होता है टी आई आर, इसको समझते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा पानी, है ना, थोड़ा सा लेना होगा क्या आपको पानी, और उसके ऊपर चाहिए होगी आपको क्या, हवा। यानी कि इस केस में डेंसर मीडियम कौन है हमारा, पानी है, और रेयरर मीडियम क्या है, हवा है। अब मैं क्या करूंगी, इस पानी के नीचे से टॉर्च जलाऊंगी। पानी के नीचे से मैंने क्या किया है, टॉर्च जलाई है। इस टॉर्च से ऑब्वियस सी बात है इंसिडेंट रेज आएंगी लाइट की, ठीक। अब क्या होगा, आपको पता है कि जब इंसिडेंट रेज डेंसर से रेयरर मीडियम में जाती हैं तो क्या होता है, नॉर्मल से दूर हो जाती हैं। अब क्या हुआ, एक इंसिडेंट रे आई, ये जो सरफेस है ये क्या है, ये वो इंटरफेस है जहाँ पे पानी और हवा मिलते हैं। तो जैसे ही पानी से एक इंसिडेंट रे निकल के आई इंटरफेस पे, जैसे ही वो दूसरे मीडियम में जाएगी उसका पाथ चेंज होगा। कैसा होगा, नॉर्मल से दूर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो डेंसर से रेयरर मीडियम में जा रही है। तो पाथ बेंड करने के लिए, करवाने के लिए एक नॉर्मल भी तो चाहिए है। नॉर्मल हम कैसे बनाएंगे, इस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे कुछ नहीं, बस एक परपेंडिकुलर लाइन बना देंगे इस इंटरफेस पे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे। हम देख रहे हैं कि भाई इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में तो एंगल है ही नहीं, यानी कि एंगल इनके बीच का कितना हो गया, एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो, है ना। क्यों? क्योंकि इंसिडेंट रे ने जो दो मीडियम का जो इंटरफेस था, पानी और हवा का जो इंटरफेस था, उस पर 90 डिग्री पे स्ट्राइक किया है, यानी कि नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में एंगल कितना हो गया, जीरो डिग्री, ठीक। अब क्या हुआ, एक दूसरी इंसिडेंट रे निकल के आई, दूसरी इंसिडेंट रे निकल के आई और इसने इंटरफेस को सपोज पॉइंट ए पे स्ट्राइक किया है। अब क्या होगा, ये भी बाहर निकलेगी। कैसे निकलेगी बाहर, नॉर्मल से दूर होते हुए। क्या करेंगे, हम एक काम करते हैं, इस पॉइंट ए पे भी क्या बना देते हैं, एक नॉर्मल बना देते हैं। क्या करते हैं, पॉइंट ए पे भी हम बना देंगे एक नॉर्मल। इससे क्या होगा कि अब जो हमारी रिफ्रैक्टेड रे है वो कैसे बाहर निकलेगी, नॉर्मल से दूर। नॉर्मल से दूर कैसे, कुछ इस तरीके से।
कैसे निकली? नॉर्मल से दूर। तो यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो छोटा हो गया एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन से, दिख रहा है। एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना बना था, सपोज यहाँ पे बना था 20 डिग्री का, रिफ्रैक्शन, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना बन गया, 30 डिग्री का बन गया। रिफ्रैक्टेड रे दूर हो गई ना नॉर्मल से। अब क्या हुआ, एक और इंसिडेंट रे निकली, एक और इंसिडेंट रे निकली और इसने पानी और हवा के इंटरफेस को पॉइंट बी पे स्ट्राइक किया है। अब इस पॉइंट बी पे भी हम क्या बनाते हैं, हम इस पॉइंट बी पे भी बना देते हैं एक नॉर्मल। फिर क्या होगा, फिर से जो रिफ्रैक्टेड रे है वो कैसी निकलेगी, नॉर्मल से दूर भागेगी। तो ये लो, भाग गई दूर। अब यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस मान लो कितने का था, यहाँ पे था 35 डिग्री का, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना बना, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बन गया 45 डिग्री का। आ गई आपको बात समझ में। फिर क्या हुआ, एक और इंसिडेंट रे निकली, एक और इंसिडेंट रे निकाली और इसने पानी और हवा के इंटरफेस को स्ट्राइक किया है पॉइंट सी पे। इस पॉइंट सी को भी हम बना देते हैं क्या, सी पे भी एक नॉर्मल। फिर से इंसिडेंट रे कैसी होगी, इंसिडेंट रे जो है नॉर्मल से दूर भागेगी और ये लो और भाग गई। अब यहाँ पे अपना जो एंगल ऑफ इंसिडेंस था वो समझ लो कितने का था, सपोज 50 डिग्री का था। एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना था, 50 नहीं, हम यहाँ पे 40, 40 ले लेते हैं, ठीक है। एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना था, 40 डिग्री का था। एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना बन गया, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बन गया 60 डिग्री का। सही है। अब एक काम करते हैं, हम एक अब लास्ट इंसिडेंट रे लेते हैं। ये ले ली हमने एक लास्ट इंसिडेंट रे जिसने कि पानी के इंटरफेस को, पानी और हवा के इंटरफेस को पॉइंट बी पे, पॉइंट डी पे स्ट्राइक किया है। इस पॉइंट डी पे भी हम क्या बना लेते हैं, एक नॉर्मल बना लेते हैं। ये लो जी, बना ली हमने नॉर्मल। अब क्या हुआ, एक रिफ्रैक्टेड रे निकलेगी। रिफ्रैक्टेड रे निकली कैसी, कैसी निकली, इंटरफेस के अलोंग ही निकल गई। नॉर्मल से तो उसको दूर भागना था, लेकिन इतनी गजब दूर भागी कि जो पानी और हवा का जो इंटरफेस था ना उसके अलोंग ही भाग गई। यानी कि रिफ्रैक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ कितना एंगल बना लिया, 90 डिग्री का क्या एंगल बना लिया। ठीक, क्या किया, जब इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ एक्स, जब इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ कितना एंगल बनाया है, एक्स बनाया है, यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है अपना, एक्स है। तब हमने क्या देखा कि रिफ्रैक्टेड रे ने क्या कर लिया, 90 डिग्री का एंगल बना लिया रिफ्रैक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ। ठीक है, अब क्या होगा, अब काम करते हैं एक और इंसिडेंट, बस एक लास्ट इंसिडेंट रे हम लेते हैं। एक और हमने इंसिडेंट रे ली है कुछ इस तरीके से। इस पॉइंट पे भी हमने क्या बना दिया, नॉर्मल बना दिया। लेकिन अब जो रिफ्रैक्टेड रे है ना वो क्या होगी, वो बाहर नहीं जाएगी। यानी कि रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन के बाद में रिफ्रैक्टेड रे को तो मीडियम चेंज करके ऊपर जाना चाहिए था, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ तो उल्टा घूम के वापस ही आ गई, पानी से ही निकली थी और पानी पे ही वापस आ गई। तो क्या ये रिफ्रैक्शन कहलाएगा? बिल्कुल नहीं कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा बच्चों? ये कहलाएगा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अब ये रिफ्रैक्शन नहीं, ये हो गया अपना रिफ्लेक्शन। क्या हो गया? ये अपना रिफ्लेक्शन हो गया, ठीक। और इस एंगल को, ये जो एक्स वाला आपने एंगल निकाला था ना, इसी को हम क्या कहते हैं? इसी को हम कहते हैं भाई क्रिटिकल एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्या कहेंगे? Critical angle of incidence. यानी कि इंसिडेंट रे ने नॉर्मल के साथ कुछ इस तरीके का एंगल बनाया कि रिफ्रैक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाया। अब अगर इंसिडेंट रे इस क्रिटिकल एंगल के ज्यादा से ज्यादा बड़ा एंगल बनाएगी नॉर्मल के साथ, तो अब जो रिफ्रैक्टेड रे होगी ना, वो रिफ्रैक्टेड रे नहीं कहलाएगी, वो रिफ्लेक्टेड रे कहलाएगी। क्यों? क्योंकि इस क्रिटिकल एंगल के बाद रिफ्रैक्शन होगा ही नहीं, क्या होगा? सिर्फ और सिर्फ रिफ्लेक्शन होगा। यानी कि जिस मीडियम से लाइट गई थी उसी मीडियम में वापस आ जानी है। इस पूरे फिनोमेना को हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं टी आई आर। फिर से मैं बता देती हूँ, नीचे था अपना पानी, ऊपर था अपना एयर, नीचे था डेंसर मीडियम, ऊपर था रेयरर मीडियम। जब एक लाइट डेंसर से रेयरर मीडियम में जाती है तो वो क्या होती है? नॉर्मल से दूर भाग जाती है, है ना, दूर भाग जाती है। यहाँ पे क्या हो रहा था देखो, incident ray angle of incidence कितना बना रही थी नॉर्मल के साथ? 20 डिग्री का, तो रिफ्रैक्टेड रे ने कितना बना लिया? 30 डिग्री का, यानी कि नॉर्मल से दूर भाग रही है वो। एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है? 35 डिग्री। एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना है? 45 डिग्री। एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है? 40 डिग्री। एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है 60 डिग्री। अब एक एंगल इंसिडेंट रे ने कुछ इस तरह का बनाया कि रिफ्रैक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ 90 डिग्री का एंगल बना लिया, यानी कि अब वो इंटरफेस के अलोंग ही चली गई रिफ्रैक्टेड रे, ठीक। फिर दूसरी इंसिडेंट रे आई, इस दूसरी इंसिडेंट रे ने क्या किया, ये जो एक्स एंगल बनाया था इंसिडेंट रे ने, जिसके कारण रिफ्रैक्टेड रे ने 90 डिग्री का एंगल बनाया नॉर्मल के साथ, उससे भी बड़ा, उससे भी ज्यादा का एंगल बना दिया इसने नॉर्मल के साथ। तो क्या हुआ, रिफ्रैक्शन हुआ ही नहीं, लाइट घूम के वापस पानी में ही आ गई। तो ये जो एक्स एंगल था ना इंसिडेंस का, इसको हम क्या कहते हैं, क्रिटिकल एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं। ये कौन सा एंगल है, जब रिफ्रैक्टेड रे बनाती है नॉर्मल के साथ 90 डिग्री का एंगल। और अगर आपका कोई भी angle of incidence, angle of incidence इस क्रिटिकल एंगल ऑफ इंसिडेंस से ज्यादा हुआ, उस केस में रिफ्रैक्शन होगा ही नहीं, रिफ्लेक्शन हो जाएगा। और उस पूरे केस को, पूरे फिनोमेना को हम क्या कहते हैं बच्चों, टी आई आर कहेंगे।
आ गई आपको बात समझ में कि जब angle of incidence critical angle of incidence से ज़्यादा होगा तो रिफ्रैक्शन नहीं होगा, रिफ्लेक्शन होगा, लाइट सेम मीडियम में वापस आ जाएगी, रिफ्रैक्ट नहीं होगी। इसका फटाफट से ले लो एक स्क्रीनशॉट, ध्यान रखना ये बारहवीं में है, अभी मैंने आपको समझा दिया क्योंकि हमें रेनबो फॉर्मेशन समझना है। टी आई आर समझ में आ गया तो रेनबो फॉर्मेशन कुछ भी नहीं है। फटाफट से ले लो इसका एक स्क्रीनशॉट। मैं हो जाती हूँ फ्रेम के बाहर, on the count of five आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। So five, four, three, two and one. I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, टी आई आर भी आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं इसको करती हूँ रब। अब जो रेनबो फॉर्मेशन है ना बच्चों, उस पे आते हैं। Rainbow formation three step process होती है। पहली कौन सी होती है? पहली होती है रिफ्रैक्शन, दूसरी होती है टी आई आर और तीसरी क्या होती है? तीसरी भी होती है रिफ्रैक्शन। यानी कि दो रिफ्रैक्शन के बीच में टी आई आर का बन जाता है सैंडविच। कैसे? यहाँ पे मैं एक बनाती हूँ क्या, बड़ी सी वाटर ड्रॉपलेट। अब आप बोलोगे वाटर ड्रॉपलेट कहाँ से आ गई भाई? भाई रेनबो कब दिखता है? जब बारिश होती है। बारिश होती है मतलब क्या, एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होते हैं छोटे-छोटे से वाटर ड्रॉपलेट्स, और हर एक वाटर ड्रॉपलेट किसकी तरह बिहेव करता है भाई? बिहेव करता है प्रिज्म की तरह। हर एक छोटा सा छोटा वाटर ड्रॉपलेट बिहेव करेगा प्रिज्म की तरह, ठीक है। अब क्या हुआ, आई क्या, सोलर लाइट, हमें पता है अभी अभी हमने पढ़ के आए हैं कि सन से निकलने वाली जो किरण होती है वो भी कैसी होती है, वाइट लाइट होती है। अब क्या हुआ, जैसे ही सूरज से किरणें आई, सन लाइट आई, इस वाटर ड्रॉपलेट के पहले सरफेस पे इसने स्ट्राइक किया। अब क्या होगा, ये कहाँ से आ रही थी, ये आ रही थी सोलर लाइट, सनलाइट हवा से, गई कहाँ, वाटर ड्रॉपलेट के अंदर, यानी कि पानी के अंदर। एक कौन से मीडियम से आ रही है ये, ये आ रही है एक रेयरर से डेंसर मीडियम में, और हर एक वाटर ड्रॉपलेट किसकी तरह बिहेव कर रहा है, प्रिज्म की तरह कर रहा है एक्ट। यानी कि क्या होगा, जैसे ही व्हाइट लाइट इस प्रिज्म के अंदर जाएगी, क्या होगा, ये जो वाटर ड्रॉपलेट है ना, इसको स्प्लिट कर देगा किसमें, इसके सेवन कलर्स में। किसमें स्प्लिट कर देगा भाई, स्प्लिट कर देगा इस व्हाइट लाइट को उसके सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में। आई बात आपको समझ में, कैसे ये चीज पॉसिबल हुई? अभी तक तो हम प्रिज्म के केस में पढ़ रहे थे कि एक व्हाइट लाइट आई और जब वो प्रिज्म के बाहर निकलेगी तो वो अपने सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट्स कलर्स में स्प्लिट होकर के निकल जाएगी। मैंने आपको बोला कि जब बारिश होती है तो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होते हैं छोटे-छोटे से वाटर ड्रॉपलेट्स, और हर एक वाटर ड्रॉपलेट बिहेव करता है किसकी तरह, एक प्रिज्म की तरह। जैसे ही सन की किरणें आई, सनलाइट आई, इस वाटर ड्रॉपलेट को स्ट्राइक करा तो क्या होगा, जैसे ही सनलाइट अंदर जाएगी इस वाटर ड्रॉपलेट ने सनलाइट को स्प्लिट कर दिया किसमें, उसके सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट्स कलर में। ठीक है, अब कायदे से क्या हो जाना चाहिए था, इन सभी सेवन कलर्स को बाहर की तरफ स्प्लिट हो जाना चाहिए था, है ना, बाहर की तरफ ऐसी की ऐसी निकल जाती, लेकिन हो सकता है कुछ अब्जॉर्ब भी हो जाती, यानी कि कुछ हो सकती थी क्या, रिफ्रैक्ट, और कुछ हो सकती थी अब्जॉर्ब, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, अब्जॉर्ब, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हुआ क्या, हुआ ये कि यहाँ पे हो गया भाई टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ये जो दूसरा सरफेस था ना वाटर ड्रॉपलेट का, जो कि एक प्रिज्म की तरह काम कर रहा था, इसने क्या कर दिया, जितनी भी ये सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स आ रहे हैं ना व्हाइट लाइट के, सनलाइट के, उन सबको टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट कर दिया। टीआईआर का फुल फॉर्म क्या होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन ही तो होता है। ये जो दूसरा साइड था ना वाटर ड्रॉपलेट का, इसने सभी सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स को अंदर ही अंदर टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट कर दिया, यानी कि ये जो विबग्योर है ना, ये कुछ दूसरे तरफ इस तरह से आ जाएगा। जो दूसरा एंड है वाटर सर्फ, वाटर ड्रॉपलेट का, उस पर रिफ्लेक्ट होकर के कुछ इस तरीके से आ जाएगा। ऐसे कैसे हुआ, टीआईआर कैसे हुआ, अभी बताया था मैंने कि जब कोई इंसिडेंट रे एक क्रिटिकल एंगल से बड़ा एंगल बना करके आती है नॉर्मल के साथ, तो रिफ्लेक्शन हो जाता है, यानी कि जितनी भी कॉन्स्टिट्यूएंट लाइट्स आ रही थी ना सात अलग अलग कलर की, इन्होंने वाटर ड्रॉपलेट के सरफेस पे किस तरह से इंसिडेंट किया कि इनका एंगल ऑफ इंसिडेंस बड़ा हो गया क्रिटिकल एंगल से। किससे बड़ा हो गया, सीआर यानी कि क्रिटिकल एंगल से बड़ा हो गया, इसीलिए रिफ्रैक्ट होकर के बाहर नहीं निकली ये, ना ही ये अब्जॉर्ब हुई। क्या हुआ, ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो गया इनका, सबकी सब अंदर की तरफ रिफ्लेक्ट हो गई। आई आपको बात समझ में? फिर क्या होगा, फिर से हम बोलते हैं कि रिफ्रैक्शन हो जाएगा, ठीक है, रिफ्रैक्शन होगा और ये सभी की सभी लाइट्स क्या होंगी, बाहर निकल जाएंगी और हमको क्या दिख जाएगा भाई, हमको दिख जाएगा रेनबो। आई आपको बात समझ में? इस तरह से आपको दिख जाएगा रेनबो। ये पूरा रेनबो फॉर्मेशन की प्रोसेस थी। कहाँ से हमने स्टार्ट किया, हमने भाई टीआईआर से स्टार्ट किया था, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन से, कि जब इंसिडेंट रे का जो जब जब कोई इंसिडेंट रे कुछ इस तरह से आ, किसी सरफेस पे you know incident हो कि उसका जो एंगल ऑफ इंसिडेंस हो नॉर्मल के साथ वो कैसा हो, क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा हो, उस टाइम पे क्या होगा, रिफ्लेक्शन हो जाएगा, उसे हम कहते हैं क्या, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अब जो रेनबो फॉर्मेशन है वो थ्री स्टेप प्रोसेस है, यानी कि पहले होता है उसमें रिफ्रैक्शन, फिर होता है टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन, फिर होता है रिफ्रैक्शन। कैसे? सबसे पहले वाइट लाइट आई, इस वाइट लाइट ने क्या किया, हमको पता है कि जब बारिश होती है तभी रेनबो दिखता है, बारिश होती है तो एटमॉस्फेयर में छोटे छोटे से क्या हो जाते हैं, वाटर ड्रॉपलेट्स आ जाते हैं, और हर एक वाटर ड्रॉपलेट एक प्रिज्म की तरह काम करेगा। ठीक, क्या हुआ कि एक वाइट लाइट आई, यानी कि सन की किरण आई, सनलाइट आई, जैसे ही ये सनलाइट इस वाटर ड्रॉपलेट पे स्ट्राइक करेगी एक सरफेस पे, इससे क्या होगा, क्योंकि हमारा जो वाटर ड्रॉपलेट है वो एक प्रिज्म की तरह काम कर रहा था, सनलाइट को वो स्प्लिट कर देगा उसके सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स में। ये देखो स्प्लिटिंग हो गई। अब कायदे से तो इन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स की लाइट को बाहर निकल जाना चाहिए था, रिफ्लेक्ट होना चाहिए था या फिर ऑब्जॉर्ब हो जाना चाहिए था, लेकिन दोनों में से ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। हुआ क्या, ये अंदर ही अंदर रिफ्लेक्ट हो गई। क्यों रिफ्लेक्ट हो गई? इस टी I R के साथ हो गई, यानी कि जो सेवन कलर्स की कॉन्स्टिट्यूएंट लाइट्स आ रही थी ना, ये वाटर ड्रॉपलेट के दूसरे सरफेस पे कुछ इस तरह से इंसिडेंट हुई कि इनका angle of incident critical angle से हो गया ज़्यादा, यानी कि अब रिफ्रैक्शन नहीं होगा, है ना। कायदे से तो रिफ्रैक्शन होना चाहिए था, प्रिज्म से बाहर निकल, ये वाटर ड्रॉपलेट से बाहर निकल जाती, लेकिन नहीं निकल पाई। क्यों? क्योंकि इन सभी डिफरेंट कलर्स की लाइट का जो एंगल ऑफ इंसिडेंट है, एंगल ऑफ इंसिडेंस है नॉर्मल के साथ, वो कैसा हो गया, ज़्यादा हो गया इनके क्रिटिकल एंगल के साथ, जिसके कारण अंदर ही अंदर क्या हुई, ये टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट हो गई। रिफ्लेक्ट होकर के कहाँ आई भाई, रिफ्लेक्ट होकर के आ गई हमारी वाटर ड्रॉपलेट के पहले वाले सरफेस पे, पहले वाले सरफेस पे आई, फिर क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा और रिफ्लेक्ट होकर के बाहर निकल जाएंगी, जिसकी हेल्प से हमें मिल जाएगा रेनबो। I hope बच्चा लोग आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि किस तरह से टी I R होता है और किस तरह से रेनबो का फॉर्मेशन होगा। रेनबो फॉर्मेशन में क्या बोलते हैं भाई, a rainbow is a natural spectrum appearing in the sky after a rain shower. It is caused by the dispersion of sunlight by tiny water droplets present in the atmosphere. A rainbow is always formed in a direction opposite to that of the sun. Obviously बात है ना, यहाँ से सन आ रहा है तो रेनबो का बनेगा, उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में ही तो बनेगा ना। क्यों? क्योंकि सन यहाँ है तो उससे निकलने वाली जो सनलाइट है, जो वाटर ड्रॉपलेट्स आपको दिख रही होगी यहाँ पे, वाटर ड्रॉपलेट में पड़ेंगी, फिर वाटर ड्रॉपलेट से पहली बार रिफ्रैक्शन होगा, टी I R होगा, फिर रिफ्लेक्ट होकर के कहाँ बनेगी, सन के ऑपोजिट डायरेक्शन में बनेगी।
The refract, they refract and disperse the incident sunlight. किसकी बात हो रही है? दे कौन है यहाँ पे भाई? दे है हमारे वाटर ड्रॉपलेट्स। तो वाटर ड्रॉपलेट्स क्या करते हैं, जो सनलाइट उनके पास आ रही है उसको रिफ्लेक्ट करेंगे, डिस्पर्स करेंगे इंसिडेंट रे को, and then reflect it internally and finally, इसको मैं हटाई देती हूँ, फाइनली क्या करेंगे, रिफ्लेक्ट कर देंगे अगेन। तो सबसे पहले क्या किया, इंसिडेंट रे को सनलाइट की वाटर ड्रॉपलेट्स ने रिफ्रैक्ट किया, डिस्पर्स किया सेवन कॉन्स्टिट्यूएंट कलर्स पे, फिर टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट कर दिया टी I R, फिर इसके बाद में क्या हुआ, रिफ्लेक्ट बैक कर दिया एटमॉस्फेयर में, जिसके कारण हमें जो है एक रेनबो दिखाई दे गया। आई बात आपको समझ में? Due to the dispersion of the light and internal reflection, different colors reach the observer's eye. A rainbow can also be seen on a sunny day by looking at the sky through a waterfall or through a water fountain with the sun behind you. I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी बच्चों। रिकॉम्बिनेशन ऑफ वाइट लाइट समझ में आया होगा, रेनबो फॉर्मेशन समझ में आया होगा। तो आज के इस लेक्चर को टारगेट को कर लिया है हमने अचीव। दोनों ही टॉपिक्स को बड़े पेशेंस के साथ, बड़े ही आराम से समझा है। I hope आप इस सेशन को करेंगे एंजॉय। अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट लेक्चर में, जहाँ पे आ, हम डिस्कस करने वाले हैं लाइट के ही बारे में कुछ और नई बातें, कुछ और नए टॉपिक्स हम पढ़ेंगे। तो इस लेक्चर के लिए इतना ही, मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम, उसको विजिट कर लेना, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे प्लेलिस्ट में, साथ ही साथ सभी टॉपिक्स ही वहाँ पे होंगे, आपको नोट्स भी available. So do visit our official website magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.